Me this opportunity.
Shri Rajendra Gavit ji.
अध्यक्ष महोदय, संविधान अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश पांचवा संशोधन विधेयक 2022 सत्य Chhattisgarh से संबंधित जिन 12 जनजातीय समूह को यहाँ पे कई सालों से वो मांग कर रहे थे, लेकिन किसी कारण की वजह से उसको समाविष्ट नहीं किया गया। लेकिन उन लोगों उन उनके लिए यहाँ के अभी के शासन ने उसके लिए प्रयास किए, इसलिए मैं इस विधेयक को एक सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे मैं खड़ा हूँ। अध्यक्ष महोदय, मैं महाराष्ट्र महाराष्ट्र के आदिवासी क्षेत्र का मैं प्रतिनिधित्व करता हूँ। उसे हाल में महाराष्ट्र में अनुसूचित जनजाति के आरक्षण का मुद्दा बड़ा चर्चा में है। सदन में कई बार महाराष्ट्र के <clears throat> सांसद यहाँ पे जो गैर आदिवासी जो धनगर कम्युनिटी जो है, इस धनगर जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग कर रहे हैं। इसके पहले भी पिछले दशक से चुनाव के मुद्दे को नजर रखते हुए जोर पकड़ रही है। और महोदय, मैं बताना चाहता हूं कि महाराष्ट्र में धनगर ये ऐसी जाति है जिसका एक ही जात को 2000 2000 <clears throat> साल में उसको एक नॉमेडिक ट्राइब के तौर पर 3.5 परसेंट उसको आरक्षण दिया गया था, एक ही कम्युनिटी को। लेकिन महाराष्ट्र में जो अनुसूचित जनजाति है, करीबन 47 जनजाति है, उनको सिर्फ 7.5 परसेंट आरक्षण दिया गया है। तो महाराष्ट्र में अनुसूचित जनजाति को अध्ययन करके राज्य सरकार की जो ट्राइबल रिसर्च सेंटर जो है, tribal research and training institute जो पुणे में है, वो तय करती है कि किस कम्युनिटी को किस कम्युनिटी उसको अनुसूचित जाति में उसको शामिल किया जाए। उस कमेटी ने उसने स्पष्ट धनगर जाति को राज्य में अनुसूचित जनजाति का दर्जा नहीं दिया जा सकता, ऐसा कई बार, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार इस तरह से उसकी जो मांग है वो मांग मतलब उस कमिटी अपना उस टीआरआई टीआरआई कमेटी ने वो ठुकराई है। हाल में ही पिछले शासनकाल में भाजपा शिवसेना की युति वाली सरकार ने धनगर आरक्षण के मामले में जो नामांकित Tata institute of soil science science संस्था जो है उसको टीस करके माना जाता है, एक नामांकित इंस्टीट्यूट है, उसने भी धनगर जाति के बारे में अध्ययन करके रिपोर्ट सौंपा था। उन्होंने भी स्पष्ट रूप से कहा है कि राज्य में धनगर जाति को अनुसूचित जाति का लाभ नहीं दिया जा सकता, फिर भी राजनीति के लिए यह मांग बार बार उठा जा रही है। मैं आपके माध्यम से मैं कहना चाहता हूं, जो Tata Institute of Soil Science जो है, उस <clears throat> साइंस का धनगर जाति के संबंध में जो रिपोर्ट है वो एक सार्वजनिक के तौर पर उसको <clears throat> सार्वजनिक तौर पर किया जाए। अध्यक्ष महोदय, महाराष्ट्र में कई ऐसे जो डिस्ट्रिक्ट जो हैं कि जैसे कि गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट है, मेरा पालघर जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे जवाहर मोखाड़ा है, तोरण नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट में अपना तोरणमाल है, यहाँ पे अपना अमरा, अमरावती डिस्ट्रिक्ट में ऐसे कई मतलब जो ऐसा एरिया जो है, हर साल आदिवासी भाइयों का जिसको उनके <clears throat> जो छोटे जो बच्चे जो है वो माल न्यूट्रिशन के वजह से हर साल करीबन चार या पाँच हजार के आसपास आदिवासी बच्चे कुपोषण से मरते हैं, जिनके लिए वो स्टार्वेशन के लिए मरते हैं। इतनी हमारी <clears throat> ट्राइबल की कंडीशन है। सुबह काम करते हैं तो शाम को खाने के लिए उसको मतलब उसका पता नहीं कि मुझे खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ऐसी ट्राइबल की सिचुएशन है। लेकिन ये धनगर कम्युनिटी की जी अपने जो जो है, जो आर्थिक तौर पर, सामाजिक तौर पर और शैक्षणिक तौर पर धनगर कम्युनिटी हमारे मराठी भाई, मराठा समाज के भाइयों के बाद में सबसे ज़्यादा लैंडलॉर्ड है, जिनके पास 200 एकड़ लैंड है, किसके पास 50 एकड़ लैंड है, किसके पास 25 एकड़ लैंड है, किसी के पास 10 एकड़ है, 5 एकड़ लैंड है। मतलब इकोनॉमी के तौर पर वो ट्राइबल से ट्राइबल से उनकी गिनती नहीं हो सकती, वो ट्राइबल से कई कई मतलब <clears throat> वो मतलब लैंडलॉर्ड है। तो ऐसे जो लैंडलॉर्ड कम्युनिटी जो है, उस, उस इस, इसके ऐसे जो लैंडलॉर्ड कम्युनिटी है उनको धनगर कम्युनिटी को ट्राइबल में नहीं ली जाइए, मेरी सबसे पहली मांग है। मतलब महाराष्ट्र में <clears throat> क्योंकि और दूसरा जो इशू जो है महाराष्ट्र में जनजाति के जो फर्जी प्रमाण पत्र का इशू है वो न्यायालय के आदेश के चलते हुए बड़े पेचीदा पैदा हुआ है। मैनेजिंग डायरेक्टर भारतीय खाद्य निगम बनाम जगदीश बड़ीराम बहरा इस प्रकरण में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने 2000 में ऐसा निर्णय दिया था कि जिस व्यक्ति ने अनुसूचित जनजाति के आरक्षित पद पर सरकारी नौ, नौकरी प्राप्त की है, जिसका जाति प्रमाण पत्र पड़तानी द्वारा अवैध घोषित किया है, उस नियुक्ति को माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायालय ने वाइड अब इंटू करार दिया है। इसके पहले खुद ही सर्वोच्च न्यायालय ऐसे मामले में जो सेवा में संरक्षण दिया था, लेकिन बहरा निर्णय के बाद खुद सर्वोच्च न्यायालय अपना ही फैसला <clears throat> पलटाते हुए कहा कि यह उचित नहीं है कि महाराष्ट्र में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ राइट्स ऑफ ट्राइबल जो ऑपरेट जो अपना संगठन है, उसने उच्च न्यायालय में याचिका याचिका तैयार कर सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को राज्य में लागू करने की मांग की है। और फर्जी जाति के प्रमाण पत्र के आधार पर नौकरी करने वाले कर्मचारी जिन्हें 15 जून नाइन्टी फाइव उन्नीस सौ पंचानवे के पहले उनका हवाला देकर जिन्होंने सेवा में संरक्षण दिया है, वह बात सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के खिलाफ ऐसी दलील उच्च न्यायालय ने भी रखी। लेकिन दुर्भाग्य से महाराष्ट्र में करीबन अभी भी fifty fifty five thousand nine ninety six इतने जो वैकेंसी जो है, वो वैकेंसी अभी भी मतलब उसको सुपर नुमरी पद करके उन सुपर अधिसंख्या पद मतलब सुपर नुमरी पदों के में वर्ग किया गया है। महाराष्ट्र में अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, विमुक्त जाति और विशेष मागास प्रवर्ग की जात पड़तानी हेतु एक कानून 2000 में राज्य ने पारित किया था। उसमें सेक्शन 10 और सेक्शन 11 के में criminal prosecution of financial recovery के प्रावधान के किए इस अमल राज्य को अमल राज्य शासन नहीं कर रहा है, जबकि राज्य में सरकार ने फर्जी अनुसूचित जनजाति के प्रमाण पत्र का मामला बड़ा अहम है। जो आदिवासी जो <clears throat> जेन्युइन आदिवासी है, जैसे कि जो जो ठाकर कम्युनिटी है, ठाकर के नाम से जो ठाकुर जो लैंडलॉर्ड है, उन्होंने फर्जी सर्टिफिकेट <clears throat> मतलब ऑब्टेन किया है। जो अपना कोष्टी है, उन्हें हल, हलबा हल्बी के नाम से हलबा कोष्टी ने उसको सर्टिफिकेट ऑब्टेन किया है। धोबी है, मन्नेर वारलू है, कलार है, धनगर है, कुंभार है, इन जातों ने ट्राइबल का जो सर्टिफिकेट उसने अपनाया है और आदिवासियों के <clears throat> जो रिजर्वेशन है उसी के ऊपर उसने अतिक्रमण किया है। मेरी आपके आपके तरफ से मांग है, जिन्होंने इस तरह से ट्राइबल जो <clears throat> ओरिजिनल ट्राइबल का सर्टिफिकेट पे उन्होंने जो अपना सर्टिफिकेट अपनाया है, वो मतलब उसको बर्खास्त किया जाए। दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है कि <clears throat> आदिवासियों की जो लैंड जो है, आदिवासी जो लैंड लैंड है वो दूसरे गैर आदिवासियों के तरफ वो हस्तांतरित नहीं हो सकता। तो उसका <clears throat> इसलिए कई लोगों ने उसका सर्टिफिकेट लेके ट्राइबल लैंड जो है, मैं इंक्लूड करता हूँ, 1974 का Maharashtra restoration of scheduled tribe जो एक्ट जो है, जो राष्ट्रपति अध्यादेश ने 36 अ और 36 ब का सीधा सीधा ये महाराष्ट्र में उल्लंघन हो चुक हो रहा है।
Okay, please conclude.
और कई जो अपना राजस्व जो मंत्री है, कई राजस्व मंत्री ने ऐसे निकाल दिए हैं करीब तीन साढ़े तीन हजार के आसपास आदिवासी की जो लैंड है, जो मेट्रोपॉलिटन जो सिटीज जो है, जैसे कि मुंबई है, पूना है, नासिक है, औरंगाबाद है, उस पेरीफेरी के आजू बाजू के एरिया में ऐसे कई आदिवासी लैंड जो है कि उन्होंने आदिवासी की ज़मीन मतलब ग्रैब की है। तो मेरे आपसे <clears throat> आपके माध्यम से मतलब महाराष्ट्र शासन को भी मतलब आदेश दी जाए कि जो भी आदिवासी लैंड जो गैर आदिवासी ने जो फर्जी सर्टिफिकेट अपनाया है वो उसको बर्खास्त की जाए।
Yes, thank you.
धन्यवाद।
Shri Pinaki Mishra ji.